Hello friends, welcome back to my channel Mathbrac. ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जिनको मैथ्स बिल्कुल भी नहीं आती है। उनको पहले NCERT BASED PREPARATION कराई जाएगी, मतलब NCERT से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होंगे वो आपको पहले कराए जाएंगे। उसके बाद हम साथ के साथ ही ctet के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है वो करते चलेंगे। काफ़ी कुछ ऑलरेडी यूट्यूब पर अपलोडेड है, CTET paper 1 की एक अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसे भी आप जा करके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। इंग्लिश में एक क्वेश्चन लिखा हुआ है बट हिंदी में मैं इसे पूरा अच्छे तरीके से समझा दूंगी। ठीक है, क्या कहा है, Rohan, Jacob, Geeta also measured their hands. मतलब तीन बंदे थे, रोहन, जैकोब और गीता। इन्होंने क्या किया, मेजर किया, मतलब नापा अपना जो हाथ है, सबने अपने हाथ को मापा, यहाँ से यहाँ तक, मतलब स्केल वगैरह की हेल्प से इन्होंने नापा है हाथ को। तो जो रोहन था उसने अपने स्केल, उसने अपने हाथ को नाप लिया स्केल से, उसकी लंबाई देखी उसने कितनी है, तो उसने कहा कि वो 8 सेंटीमीटर है। कितनी है, 8 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 8 सेंटीमीटर ये यहाँ पर इतना दिखाया गया है। ठीक है, फिर एक लड़की थी गीता, गीता ने जब अपने हाथ को नापा तो उसका हाथ आया 9 सेंटीमीटर। अब 8 से 9 बड़ा होता है, तो इसलिए ये जो बनाया गया है इससे बड़ा, इसे हम बार ग्राफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बार ग्राफ। तो ये 8 सेंटीमीटर का है, 9 सेंटीमीटर का, 9 सेंटीमीटर का क्या होगा, थोड़ा सा इस वाले से ये थोड़ा सा ऊपर बनेगा। नेक्स्ट जैकोब, जैकोब ने जब अपने हाथ को मापा, अपने हाथ को मेजर किया तो वो कितना आया, 10 सेंटीमीटर। तो 10 सेंटीमीटर में क्या होगा, 9 से बड़ा होगा 10 तो, तो इसलिए ये वाला जो बार ग्राफ बना है इस वाले बार ग्राफ से थोड़ा सा ऊपर बनाया गया है। ठीक है, तो देखो ये 8 का है, ये 9 का है, ये 10 का है, ये छोटा है, ये थोड़ा बड़ा है, ये थोड़ा बड़ा है। ठीक है, तो इन तीनों के हाथ की जो लंबाई है वो हमें यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, आगे इसमें ये आपको देगा कि क्या क्या इसके अंदर दे रखा है। ठीक है, और लेंथ ऑफ हैंड इधर लिखा है कि हाथ की लंबाई, ये जो है आपकी हाथ की लंबाई बता रही है। रोहन, तो ये रोहन वाला हो गया, ये इस एक्सिस पर, इस लाइन पर क्या होगा, हाथ की लंबाई, ये 8 है, ये 9 है, ये 10 है। ठीक है, तो ये डिटेल हमें दे रखी है। इस ग्राफ से रिलेटेड हमारे पास क्या होंगे, ये कुछ क्वेश्चन दे रखे होंगे, इसके आंसर हमें इसको देख करके करने होते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए रोहन के हाथ की लंबाई क्या होगी, तो रोहन ये रहा, लेंथ ऑफ हैंड, हाथ की लंबाई इधर है, तो ये रोहन के ऊपर तो ये बना हुआ है ना, तो रोहन के हाथ की लंबाई 8, गीता के हाथ की लंबाई 9, जैकॉब के हाथ की लंबाई 10। तो अगर आपसे इसमें पूछा जाए सबसे ज़्यादा लंबा हाथ किसका है, ठीक है, तो क्या होगा, जैकॉब का। जैकॉब के हाथ की लंबाई क्या है, 10 सेंटीमीटर, जो 8 और 9 से क्या है ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा लंबा हाथ किसका होगा, जैकॉब का। और कितनी लंबाई है उसकी, 10 सेंटीमीटर। ठीक है, तो क्वेश्चन देखते हैं इसका क्या है, the length of Jacob's hand, length of Jacob's hand मतलब जैकोब के हाथ की जो लंबाई है इज मोर और लेस, ज़्यादा है या कम है देन गीताज, गीता के हाथ के लंबाई से जैकोब के हाथ की लंबाई मोर है, ज़्यादा है या लेस है, कम है। जैकोब और गीता, इन दोनों के हाथ की लंबाई को आपको कंपेयर करना है। जैकोब कहाँ है? यहाँ है, तो इसके हाथ की लंबाई ये रही। गीता कहाँ है? यहाँ है, इसके हाथ की लंबाई ये रही। तो दोनों की, इसने पूछा है जैकोब के हाथ की लंबाई गीता के हाथ की लंबाई से कितनी ज़्यादा है। इसकी दस है, इसकी नौ है, तो ये वाली कितनी ज़्यादा है? एक ज़्यादा है। दस में से नौ गया एक, तो जैकोब के हाथ की, देखो जैकोब की दस है, गीता की नौ है, तो जैकोब की और गीता के बीच में डिफरेंस क्या है? सिर्फ अंतर कितने का है? दस माइनस नौ यानी एक का। और एक क्या है? ये वाली ज़्यादा है, ये वाली क्या है? एक ज़्यादा है। तो जैकोब की क्या है? जैकोब की क्या है? मोर है, कितना? वन सेंटीमीटर, ठीक है, देन गीताज, गीता के हाथ से, ठीक है। The length of the Geeta's hand is dash more और लेस देन रोहन्स हैंड। जो गीता के हाथ की लंबाई है, जो गीता के हाथ की लंबाई है और जो रोहन के हाथ की लंबाई है, उसमें भी हमें बताना है कि मोर है या लेस है, कम ज़्यादा है या कम है। गीता के हाथ की लंबाई कितनी है? गीता के हाथ की लंबाई है आपकी नौ, ठीक है, और रोहन के हाथ की लंबाई कितनी है? आठ। तो गीता के हाथ की लंबाई ज़्यादा या कम है? कितनी ज़्यादा है? ये नौ है, ये आठ है, ये नौ है, मतलब ये ज़्यादा है। गीता वाली ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है? नौ में से आठ गया एक, तो कितनी ज़्यादा है? एक सेंटीमीटर ज़्यादा है, लेस तो नहीं है। गीता वाले के हाथ की लंबाई क्या है? ज़्यादा है। Geeta's hand, length of Geeta's hand is one centimetre more than Rohan's hand, ठीक है। नेक्स्ट पूछा है dash has the largest hand, किसका हाथ सबसे बड़ा है? किसका हाथ सबसे बड़ा है? जैकब का। देखो एक का आठ है, एक का नौ है, एक का दस है, सबसे बड़ा कौन सा है? दस वाला। दस वाला है कौन? जैकब। तो जैकब के हाथ की लंबाई क्या है? सबसे ज़्यादा होगी। हैज़ द शॉर्टेस्ट हैंड, सबसे छोटा हैंड किसका होगा? सबसे छोटा हैंड किसका है? देखो सबसे छोटा हैंड उसका होगा जिसके हाथ की लंबाई सबसे छोटी होगी, वो किसकी है? ये एट सबसे छोटा है, एट नाइन टेन में एट सबसे छोटा है, तो एट किसका, एट सेंटीमीटर वाला हैंड किसका है? रोहन का। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आंसर? रोहन। रोहन के जो हैंड की लंबाई है वो क्या है? सबसे छोटी है। तो इन कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिल सकते हैं। बहुत ही इजी से क्वेश्चन हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपको थोड़े से लेंथी मिलेंगे, बट कंसेप्ट आपको इसी तरीके से उसमें यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या कहा है? Bhajan went to buy bricks. Bhajan नाम का कोई लड़का था, वो क्या क्या ब्रिक्स यानी ईंटें खरीदने वो गया, ठीक है। The price was given for one thousand bricks. जो आपको पैसे थे, मतलब इसने बताया था जो रेट था वो वन थाउजेंड ब्रिक्स का था, मतलब उसने बोला था कि एक हज़ार ईंट हमारी इतने रुपए की होंगी, फिक्स प्राइस था एक हज़ार का। एक हज़ार ईंट के मतलब जो तोल भाव हम करते हैं वो किस हिसाब से था? एक हज़ार रुपये के हिसाब से। एक हज़ार ईंटों का उन्होंने कुछ फिक्स बताया था, ठीक है, कि इतना रुपया एक हज़ार ईंट का है। The prices was also different, prices J prices जो थे वो अलग थे for different type of bricks, अलग अलग टाइप की ईंटें थी वहाँ पर और हर टाइप की ईंटों का जो रेट था वो क्या था, अलग था, ठीक है। ओल्ड ब्रिक्स जो पुरानी ईंटें थी उनका क्या था, हज़ार, हज़ार ईंटें जो थी आपकी बारह सौ रुपये की थी। जो नई ईंटें थी ईंटापुर से वो अट्ठारह सौ रुपये की थी, हज़ार ब्रिक्स ही थी, हज़ार ईंटें अट्ठारह सौ की। जो नई ईंटें थी ब्रिकाबाद से थी, वो ब्रिकाबाद कोई जगह के नाम से बता रखा है इसने, ब्रिकाबाद से जो नई ईंटें थी वो दो हज़ार रुपये की थी, हज़ार ईंटें। मतलब तीन टाइप के आपके पास ईंटें थी, एक तो थी पुरानी ईंटें वो एक हज़ार आपको मिलती बारह सौ रुपये की, फिर नई ब्रिक्स जो नई ईंटें जो थी वो ईंटापुर की तो अट्ठारह सौ रुपये की एक हज़ार मिलती, लेकिन जो ब्रिकाबाद से मिलती वो दो हज़ार रुपये की एक हज़ार मिलती, ठीक है। तो Bhajan decided to buy the new bricks, new bricks उसने भजन ने डिसाइड किया, निश्चय किया कि वो खरीदेगा, नई ब्रिक्स खरीदेगा फ्रॉम ब्रिकाबाद। कहाँ से खरीदेगा? ब्रिकाबाद। ब्रिकाबाद वाला ये रहा, यानी वो ये वाली ईंटें खरीदेगा, ठीक है। ही बॉट थ्री थाउजेंड ब्रिक्स, उसने कितनी खरीदी? तीन हज़ार ईंटें खरीदी। तो उसने कितना पैसा पे किया होगा, कितना पैसा उसने दिया होगा, ठीक है। आपको पता है कि एक हज़ार ईंटें या फिर ब्रिक्स, एक हज़ार ईंटें उसने कितने की ली हैं? दो हज़ार रुपये की, ठीक है। लेनी कितनी है? तीन हज़ार। तो एक हज़ार दो हज़ार रुपये की है, तो अगर मैं इसको तीन से गुना कर दूँ तो ये तीन हज़ार हो जाएंगे। तो जब इधर तीन से गुना करूँगी तो मुझे इधर भी तीन से गुना करना पड़ेगा, तो ये कितना आएगा? छः हज़ार रुपये। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? छः हज़ार रुपये। या आप ऐसे देखो कि एक हज़ार ईंटें दो हज़ार रुपये की प्लस एक हज़ार और फिर से दो हज़ार दोगे उसको, फिर एक हज़ार और तो फिर से दो हज़ार उसको दोगे, तो कितना हो गया है टोटल? दो दो चार दो छः, तो ये कितना हो गया आपका? छः हज़ार रुपया, ठीक है। तो डायरेक्ट करो, एक हज़ार ईंटें दो हज़ार रुपये की हैं, तो एक हज़ार का क्या बनाना है? एक हज़ार का क्या बनाना है? तीन से गुना करनी पड़ेगी, तीन हज़ार बन जाएगा। तो इधर तीन से करोगे तो दूसरी साइड भी हमें तीन से ही करनी पड़ेगी, तीन दूनी छः, छः हज़ार रुपये की क्या होंगी आपकी ये ईंटें आपको मिलेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या दिया है? This is a hundred metre race for girls. एक ये जो क्वेश्चन है आपका रेस पर बेस्ड है। इसमें क्या कहा है कि हंड्रेड मीटर की रेस थी, सौ मीटर की रेस थी, ठीक है, गर्ल्स के लिए थी, जिसमें पहली लड़की थी अरुंधति, इस नियरेस्ट मतलब पास में थी, किसके पास में थी? फिनिशिंग लाइन। फिनिशिंग लाइन का मतलब हो गया, मान लो ये इधर से सब लोग भाग रहे थे तो यहाँ पर इनका एंड ख़त्म होना था, मतलब इनको यहाँ तक भागना था। तो जो अरुंधति थी, अरुंधति को मैंने ए से डिनोट किया है, तो अरुंधति जो थी वो फिनिशिंग लाइन के मतलब जहाँ तक उन्हें पहुँचना था सिर्फ वहाँ तक, फिनिशिंग लाइन के सिर्फ छः मीटर दूर थी, फिनिशिंग लाइन से सिर्फ छः मीटर दूर थी, ठीक है। तो ये वाली डिस्टेंस जो बनाई है हमने छः मीटर यहाँ पर दिखा दी, ठीक है। उसके बाद क्या कहा है, Behind her is Rihana, उसके पीछे कौन थी? रिहाना थी। इस अरुंधति के पीछे रिहाना थी तो वो यहाँ पर होगी, ठीक है। उसके बाद Konkana and Uma are running behind Rihana, Konkana और उमा दो लड़कियां थी, ये क्या थी? बिहाइंड रिहाना, रिहाना के पीछे भाग रही थी, ठीक है। रिहाना के पीछे कोंकणा और उमा ये दोनों क्या थी, मतलब साथ में, एक इधर थी तो दूसरी इधर, ये दोनों बिल्कुल बराबर के उस पे ही थे, ठीक है। ये दोनों इसके पीछे थी। तो वहाँ पर आपको जो पिक्चर थी बुक में उसमें क्या दे रखा था कि जितनी डिस्टेंस ये है अरुंधति और फिनिशिंग लाइन के बीच में जितनी डिस्टेंस है वही डिस्टेंस अरुंधति और रिहाना के बीच में भी है। मतलब अगर ये छः मीटर दूर थी तो ये भी आपकी छः मीटर दूर थी, और वही डिस्टेंस कोंकणा और उमा ये दोनों तो साथ में ही थी, इन दोनों और रिहाना के बीच में भी थी, मतलब ये डिस्टेंस भी आपकी क्या थी, ये दूरी भी आपकी छः मीटर ही थी, ठीक है। तो ये चीज़ें, ये तीनों चीज़ें उसमें बराबर दे रखी थी पिक्चर में, बुक में, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा है how far is Rihana from Arundhati, Arundhati से रिहाना कितनी दूर है? अरुंधति से रिहाना, अरुंधति से रिहाना कितनी दूर है? अरुंधति और रिहाना के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है? छः मीटर। तो कितनी दूर है? छः मीटर दूर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है how far ahead, ahead का मतलब हो गया आगे, क्या हो गया आगे। How far ahead is Rihana, Rihana कितना आगे है फ्रॉम कोंकणा एंड उमा। कोंकणा और उमा तो साथ साथ चल रही थी, कोंकणा इधर थी उमा इधर थी, ये बिल्कुल साथ में थी, ठीक है। कोंकणा और उमा से रिहाना कितनी आगे है, कोंकणा और उमा यहाँ पर है, इनसे रिहाना कितनी आगे है, कितनी आगे है मतलब इन दोनों के बीच की डिस्टेंस वो कितना बोला है, छः मीटर ही आगे है। कोंकणा और उमा से रिहाना कितनी आगे, रिहाना कितनी आगे है, सिर्फ छः मीटर ही तो आगे, ये दोनों छः मीटर चलेंगी तो इसके पास तक पहुंच जाएंगी, ठीक है। How far are Konkana and Uma from the finishing line, अब क्या पूछा है, फिनिशिंग लाइन से उमा और कोंकणा कितनी दूर है। फिनिशिंग लाइन ये रही, उमा और कोंकणा ये रही, तो फिनिशिंग लाइन से ये उमा और कोंकणा मतलब ये पूरी डिस्टेंस, ये पूरी दूरी कितनी है आपको ये बतानी है, ठीक है। तो ये आपकी छः हो गई, इन दोनों के बीच में छः हो गई, इन दोनों के बीच में भी छः थी और इन दोनों के बीच में भी छः थी, तो कितनी हो गई six plus six plus six यानी एटीन मीटर ये डिस्टेंस आपकी हो गई। इन कोंकणा और उमा रिहाना के बीच की डिस्टेंस छः मीटर, फिर आगे छः चलेगी तो अरुंधति के पास पहुंच जाएगी, फिर आगे छः चलेंगे तो फिनिशिंग लाइन तक पहुंच जाएंगे। तो इसका आंसर क्या हो गया, एटीन मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमीना's वाटर बॉटल, अमीना की जो, अमीना नाम की कोई लड़की थी, उसकी जो वाटर बॉटल थी, पानी की जो उसकी बोतल थी, holds one litre of water, उसमें कितना पानी आता था, सिर्फ और सिर्फ वन लीटर। एक बॉटल है आपके पास, ठीक है, इसमें कितना पानी आ रहा है, वन लीटर। वन लीटर का मतलब क्या होता है, वन लीटर का मतलब होता है एक हज़ार एम एल, मतलब एक हज़ार मिलीलीटर। ये चीज़ ध्यान रखना, एक लीटर का मतलब होता है एक हज़ार मिलीलीटर। ठीक है, मिलीलीटर जो होते हैं बहुत छोटे छोटे से होते हैं और एक लीटर पूरा बड़ा हो जाता है उसका। ठीक है, of water, she drank two fifty M L of water. अब उसने क्या किया, पानी पी लिया। कितना पानी पी लिया, टू फिफ्टी। एक हज़ार तो उसके पास पूरा था, वन लीटर था मतलब एक हज़ार मिलीलीटर था, क्योंकि ये भी मिलीलीटर में दे रखा है तो हमने इस लीटर को भी मिलीलीटर में ही बदल लिया। ठीक है, तो ये तो उसके पास उसने क्या किया, टू फिफ्टी एम एल पी लिया, बोतल में से टू फिफ्टी एम एल पी लिया, तो इसका मतलब ये एक हज़ार तो कम हो गया होगा अब। ठीक है, अब एंड हर फ्रेंड, उसका जो दोस्त था गोविंद, ड्रैंक वन फिफ्टी एम एल, उसने क्या किया, वन फिफ्टी एम एल और पी लिया। ढाई सौ एम एल तो एक ने पी लिया, वन फिफ्टी और मिलीलीटर उसने दूसरे उसके फ्रेंड ने पी लिया। ठीक है, हाउ मच वाटर, कितना पानी इज लेफ्ट, बचा है इन हर बॉटल, उसकी बोतल में अब कितना पानी बचा होगा। भाई एक हज़ार था, ढाई सौ पी लिया और एक सौ पचास और पी लिया, मतलब ढाई सौ और एक सौ पचास पी लिया, कितना पिया गया टोटल, चार सौ एम एल। टोटल पी कितना लिया है, चार सौ, ढाई सौ एक ने पिया, डेढ़ सौ एक ने पिया, तो दोनों को ऐड करेंगे, कितना पिया है, चार सौ एम एल पी लिया गया है। एक हज़ार एम एल क्या था, पानी था बॉटल के अंदर, चार सौ एम एल क्या कर दिया गया, पी लिया गया है। जब और पूछा क्या है, बचा कितना है, कितना बचा होगा, तो एक हज़ार में से चार सौ को घटाएंगे ही तो कितना बचेगा, छः सौ एम एल पानी बचेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या कहा है, Yusuf runs a tea shop. Yusuf जो था वो एक चाय की दुकान पे काम करता था, मतलब वो चाय की दुकान चलाता था अपनी। ठीक है, for making a glass of tea, एक ग्लास टी, एक ग्लास चाय बनाने के लिए ही uses twenty M L of milk, वो क्या करता था, बीस मिलीलीटर दूध का यूज़ करता था। एक ग्लास टी बनाने के लिए वो ट्वेंटी एम एल मिल्क का यूज़ करता था, एक ग्लास के लिए इतना यूज़ करता था। Yesterday he made hundred glass of tea, कल उसने क्या किया, हंड्रेड ग्लास ऑफ टी बनाए, मतलब उसने सौ ग्लास बनाए। अब तक तो एक ही यूज़ कर रहा था, अब उसने कितने बनाए हैं, सौ ग्लास टी बनाए हैं। एक के लिए बीस एम एल, बीस मिलीलीटर चाहिए था, तो सौ के लिए तो और ज़्यादा चाहिए होगा। जब भी ज़्यादा चाहिए होता तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। सौ ग्लास के लिए क्या चाहिए होगा, सौ, इस सौ की इस बीस से जितना हमें एक के लिए चाहिए था उससे हम इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, ये कितना आएगा, दो की मल्टीप्लाई वन से कर दो। जब भी किसी भी नंबर में लास्ट में ज़ीरो ज़ीरो दिखाई दे, ठीक है, तो नंबर की मल्टीप्लाई तो नंबर से कर दो, टू इंटू वन टू, पीछे कितनी ज़ीरो है, तीन ज़ीरो है, एक दो तीन, तीनों में दोनों में गिनो और पीछे लिख दो। ठीक है, जैसे ट्वेंटी इंटू थर्टी करना है तो थ्री इंटू टू सिक्स होता है, एक दो दो ज़ीरो लगा दिया। फोर्टी इंटू फाइव हंड्रेड, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी तो अलग आ गया, फोर और फाइव की मल्टीप्लाई की ट्वेंटी अलग, एक दो तीन, तीन ज़ीरो तीन। ठीक है, लेकिन अगर ऐसा मिल गया जैसे four zero two into five zero one, ठीक है, तो ऐसा नहीं कर सकते कि नंबर के नंबर से कर दिया और पीछे ज़ीरो लगा दिया, इसमें पीछे ज़ीरो नहीं है। ये नंबर ख़त्म हुआ तो इसके बाद में ज़ीरोज़ होने चाहिए थे, ये नंबर ख़त्म हुआ तो इसके बाद में ज़ीरोज़ होने चाहिए थे, बीच में नहीं, ठीक है। इसमें क्या था, नंबर यहाँ पर है one two three four five six seven eight nine, वो अलग है और ज़ीरोज़ हैं जो वो बाद में होने चाहिए, बीच में नहीं, ठीक है। तो सौ ग्लास टी के लिए हमें कितना मिल्क चाहिए होगा, दो हज़ार मिलीलीटर, या फिर दो हज़ार मिलीलीटर का मतलब क्या हो जाएगा, दो लीटर, क्योंकि हमें पता है एक लीटर का मतलब होता है एक हज़ार मिलीलीटर, तो दो लीटर का मतलब क्या होगा, दो हज़ार होगा, तीन लीटर का मतलब तीन हज़ार होगा, ठीक है। तो वही इसका आंसर है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो।